Self-Hypnosis, यानि अपने मायन को Hypnotize करके, किसी भी इच्छा को पूरा करने का सबसे तेज और आसान तरीका. अगर आप अच्छी नौकरी पाना चाते हैं, अपने बिजनस को ग्रो करना चाते हैं, अपनी किसी भी बीमारी को ठीक करना चाते हैं, वो डापा कम करना चाते हैं, अच्छी सीहत पाना चाते हैं, धेर सारे पैसों को आकरशित करना चाते हैं, या फिर आपकी कोई भी इच्छा हो, केवल इस एक टेक्निक की मदद से आप जो चाहें रातो रात अपनी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि अपने बिलीफ्स को बदलना बहुत मुश्किल काम है और उनको ऐसा इसलिए लगता है क्योंकि उन्हें अपने बिलीफ्स को बदलने का सही तरीका नहीं पता होता है, लेकिन जो टेक्निक आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला ह हर रात सोने से पहले केवल 5 मिनट देगर आप अपने बिलीफ्स को बदलकर अपनी किसी भी इच्छा को बहुत दीजी से और आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हैं तो चलिए जल्दी से सेल्फ इपनोसिस की टेकनीक को समझते हैं और जानते हैं कि इस टेकनीक की मदद से आप अपनी किसी भी इच्छा को कैसे मैनिफेस्ट कर सकते हैं अपनी किसी भी इच्छा को मैनिफेस्ट करने के लिए सबसे पहले स्टेप में आपको इस पस्ट रुप से पता होना चाहिए कि आप क्या मैनिफेस्ट करना चाहते हैं. अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको इस पस्ट रुप से पता होना चाहिए कि आप अपना कितना वजन घटाना चाहते हैं या फिर आपका ideal body weight क्या होना चाहिए अगर आप पैसों को आकरशित करना चाहते हैं तो आपको स्पष्ट रुप से पता होना चाहिए कि आप कितने पैसे आकरशित करना चाहते हैं Self-Hypnosis में आपको Trance यानी एक ऐसी अवस्था में जाना होता है जहां आपके दिमाग में केवल आपकी इच्छा हो, आपका ध्यान केवल अपनी इच्छा पर हो और आपके दिमाग में कुछ भी ना हो. तो दूसरे स्टेप में आपको सोने से तुरंत पहले बिलकुल आराम दायक अवस्था में लेट जाना है और अपनी बॉड़ी को रिलैक्स करना है. अपनी बॉड़ी को पुरी तरह से रिलैक्स करने के लिए आपको Deep Breathing करना है और Deep Breathing आपको इस तरीके से करना है कि आपका ध पैरों की उंगलियों से लेकर उपर उठते हुए अपनी सिर्दक आपको अपने शरीर के हर एक अंग को रिलैक्स होता हुआ मेसुस करना है. सबसे पहले आपको मेसुस करना है कि आपके दोनों पैर पुरी तरह से रिलैक्स हो चुके हैं उसके बाद उपर उठते हुए आपका पेट, आपके दोनों हाथ, आपके कंधे, आपका गला, आपका सिर, इस तरीके से आपकी पूरी बोड़ी डीप रिलेक्सेशन पोजिशन में पहुँच चुकी है। अगर आप और भी ज़्यादा डीप रिलेक्सेशन में जाना चाते हैं, तो आप अपने सिर से लेकर अपने पैरों की उंगलियों तक दोबारा प्रोग्रेसिव रिलेक्सेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन तीनों स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप डीप ट्रांस यानि गहरे स्वपने की अवस्था में पहुँच चुके हैं। पनते हैं और उसी तरह के एक्शन्स आप अपनी जिन्दिगी में लेते हैं। तो चौथे स्टेप में आपको विजुलाइज करना है कि आपकी इच्छा पूरी हो चुकी है। अगर आप अपनी इच्छा पूरी होने की प्रक्रिया विजुलाइज नहीं कर पा रहे हैं। तो आप बस ये विजुलाइज कर सकते हैं कि आपकी इच्छा पूरी हो चुकी है। और आप अपने परिवार की लोगों, अपने दोस्तों और अपने चाहने वाले लोगों को good news सुना रहे हैं और ऐसा करते हुए आप बहुत खुशी और उतसा मेहसूस करते हुए। इसके बाद अपनी इच्छा की खुशी और उच्छा मेंसुस करते हुए पांचवे स्टेप में आपको अपनी इच्छा से संबंदित affirmations बोलने हैं जैसे की I am so happy and grateful now that I have reached my ideal body weight of 60 kgs. आज मैं बहुत खुश और आभारी हूँ कि मेरा वजन 60 kg हो चुका है. Thank you universe, I am so happy and grateful that I have achieved my job promotion of manager position in X company. धन्यवाद ब्रमांड, मैं बहुत खुश और आभारी हूँ कि X company में promotion मिल गया है और मुझे manager बना दिया गया है. I am so happy and grateful that I have multiple sources of income and money is coming to me from everywhere. मैं बहुत खुश और आभारी हूँ कि मेरे पास कमाई के कई स्रोथ हैं और हर जगा से मेरे पास पैसे आ रहे हैं. Thank you universe, today I have received 1 lakh rupees in my bank account. धन्यवाद ब्रमांड, आज मेरे बैंक खाते में 1 lakh rupees आ गये हैं. I am so happy and grateful that now I am earning 5 lakh rupees every month happily and easily. मैं बहुत खुश और आभारी हूँ कि अब मैं खुशी और आसानी से हर महिने 5 lakh rupees कमा रहा हूँ. I am getting healed and getting better and better. मैं ठीक हो रहा हूँ और हर दिन बैतर होता जा रहा हूँ. Thank you universe, I have an amazing relationship with my life partner and we love each other so much. धन्यवाद ब्रह्मांड मेरा अपने जीवन साती के साथ अद्बुत रिष्टा है और हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं. जो भी affirmations मैंने बताए हैं, ये केवल examples हैं, आपको अपनी मर्जी से अपनी इच्छा के अनुसार affirmations बोलने हैं, जो भी आप ब्रह्मांड से मांगना चाहते हैं. क्योंकि इस वक्त जब आप deep relaxation position में पहुँच चुके हैं, आपकी body पुरी तरह से relax हो चुकी है, तब जो कुछ भी इस समय आप कुछ से कहते हैं, वो बाते सीधा आपके subconscious mind में जाती हैं और आपकी इच्छा बहुत तेजी से पुरी होने लगती हैं. आप चाहें तो एक ही affirmation को बार बार repeat कर सकते हैं, या फिर अपनी इच्छा के अनुसार 4-5 affirmations बोल सकते हैं. इसके बाद deep sleep में जाने के लिए आप 25 से लेकर एक तक अपने मन ही मन में उल्टी गिंती गिने और deep sleep में जाने की कोशिश करें. आप चाहें तो उल्टी गिंती देखने के साथ आप कुछ से बोल सकते हैं, I am going into deep sleep now. अब मैं गैरी निंद्रा में जा रहा हूँ. इससे होगा ये कि अपने affirmations को बोलने के बाद आप तो सो गए हैं, लेकिन आपके affirmations रात बर आपके subconscious mind में चलते रहेंगे और अगली ही सुबह आपको बहुती अच्छे ब अगर आप affirmations लिखना सीखना चाते हैं, तो आप मेरी e-book affirmations कैसे लिखें, description में दिये link से खरीद सकते हैं. अपनी e-book में मैंने 40 से भी ज़्यादा affirmations templates दिये हैं, 4 तरह के affirmations बनाना सिखाया है, affirmations लिखने के 4 बहुती important नियम बताये हैं, और किसी भी affirmation में कौन से 3 element होने ही चाहिए, ये भी बताया है, हमारी YouTube family के लिए इसकी कीमत केवल 99 रुपीज रखी गई है, आप यहां स्कैन करके भी payment कर सकते हैं, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लैक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें